kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का kelanchal times में। मैं हूं आपके साथ मानसी त्यागी। रुख करते हैं इस वक्त की superfast खबरों की ओर। पूरे देश को हिला देने वाले नोएडा के बहुचर्चित निठारी कांड में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 16 अक्टूबर को सुनाया बड़ा फैसला। हाईकोर्ट ने सजायाफ्ता मनिंदर सिंह पंढेर और सुरेंद्र कोहली की अपीलें कर ली मंजूर। कोर्ट ने आरोपियों को सीबीआई कोर्ट द्वारा सुनाई गई फांसी की सजा को किया रद्द। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद सभी राजनीतिक दलों ने तैयारियां कर दी हैं शुरू। इसी बीच भारतीय जनता पार्टी ने आज से चुनावी प्रचार और रैली का कर दिया शंखनाद, जिसके लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज पहुंचे राजनांदगांव, जहां वे पार्टी के चारों प्रत्याशियों के नामांकन भी होंगे शामिल। चुनावी बॉन्ड के जरिए राजनीतिक पार्टियों को मिलने वाला चंदा होगा बंद। संविधान पीठ के पास भेज दिया supreme court electoral bond scheme को चुनौती देने वाली याचिका। पांच जजों की संविधान पीठ अब करेगी मामले की सुनवाई। इजरायली सेना और हमास के बीच जारी लड़ाई आज दसवें दिन में प्रवेश कर गई। इस दौरान इजरायली हवाई हमलों में फिलिस्तीन के 724 बच्चों सहित कम से कम मारे गए 2670 लोग। तो वहीं हमास के हमले में मारे गए इजरायलियों की संख्या 1400 से अधिक जा पहुंची। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए bjp ने 136 प्रत्याशियों के नाम का किया ऐलान। कांग्रेस ने भी 144 प्रत्याशी कर दिए हैं घोषित। इन उम्मीदवारों में पांचवी, आठवीं, दसवीं और बारहवीं पास से लेकर डॉक्टर, वकील और इंजीनियर है शामिल। दोनों पार्टियों ने सबसे ज्यादा भरोसा वकीलों पर जताया। सुप्रीम कोर्ट ने एक विवाहित महिला की 26 सप्ताह की गर्भावस्था समाप्त करने की मांग वाली याचिका को कर दिया खारिज। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एम्स रिपोर्ट के मुताबिक बच्चे में कोई असामान्यता नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तय समय पर एम्स कराएगा डिलीवरी। अरब सागर में सोमवार रात बन सकता है एक कम दबाव का क्षेत्र, जो अंततः मानसून के बाद के पहले चक्रवात में तब्दील हो सकता है। मौसम मॉडल भविष्यवाणी कर रहे हैं कि अरब सागर के दक्षिण पूर्व हिस्सों पर चक्रवाती परिसंचरण की स्थिति बन रही है। हालांकि किसी भी ठोस अनुमान के लिए यह बहुत जल्दी है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी ने क्रिकेट को ओलंपिक्स में शामिल करने का लिया अहम फैसला। मुंबई में आईओसी के इकतालीसवें सत्र की बैठक में सोमवार को इस फैसले का किया गया ऐलान। इसी के बाद अब साल 2028 में लॉस एंजलिस में आयोजित होने वाले ओलंपिक के टी ट्वेंटी के फॉर्मेट में खेले जाएंगे क्रिकेट मैच। कोविड 19 के बाद और ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आने वाले कंटेंट के चलते लगातार ये चर्चा हो रही थी कि सिनेमा में जाकर फिल्म देखने वालों की संख्या कम हुई है। अब लोग छोटी फिल्मों के लिए सिनेमाघर जाने के बजाय उनके ओटीटी पर आने का इंतजार कर लेते हैं। इसी परेशानी से जूझ रहे सिनेमा मालिकों ने अब एक नया तोड़ निकाला है। Multiplex cinema chain PVR INOX ने आज से सब्सक्रिप्शन प्लान शुरू किया है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी सोमवार को पहुंचे मिजोरम के आइजोल। चुनाव को देखते हुए राहुल ने यहां एक जनसभा को किया संबोधित। राहुल गांधी ने मणिपुर की घटनाओं का जिक्र करते हुए पीएम मोदी पर साधा निशाना।
महिला पहलवानों से कथित यौन शोषण मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई हो गई है पूरी। इस मामले की अगली सुनवाई 19 अक्टूबर को दोपहर ढाई बजे होगी। बृजभूषण सिंह की वकील ने कहा कि ओवरसाइट कमेटी की रिपोर्ट दिल्ली police के कमिश्नर को केंद्र सरकार ने भेजी थी। राजस्थान में विधानसभा चुनाव के लिए मतदान 25 नवंबर को। उससे पहले मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किया बड़ा दावा। सत्ता में वापसी की कही बात, सीएम ने कहा कि जनता ने कांग्रेस की सरकार को रिपीट कराने का बना लिया है मन। मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में विधानसभा चुनावों की तारीखों का हो चुका ऐलान। हर पार्टी अपनी तरह से वोटर्स को लुभाने की कर रही है कोशिश। तेलंगाना कांग्रेस अपने चुनावी मैनिफेस्टो में इस कड़ी में कुछ बड़े ऐलान कर सकती है। Film mission Raniganj the great Bharat rescue की कमाई को रफ्तार देने के लिए अक्षय कुमार फैंस के लिए खास ऑफर लेकर आए हैं। ये ऑफर लिमिटेड समय के लिए है। उम्मीद की जा रही है कि ये ऑफर फैंस को लुभाने में होगा कामयाब। वनडे विश्व कप 2023 में इस वक्त दुनिया भर के क्रिकेट खिलाड़ी दिखा रहे हैं अपना जलवा। इसी बीच सभी की नजर आईसीसी वनडे रैंकिंग पर भी है। आईसीसी की वनडे रैंकिंग में इस वक्त पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम नंबर एक पर हैं की रैंकिंग 835 है और दूसरे नंबर पर भारत के शुभमन गिल जिनकी रेटिंग 830 है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नज़र।